नमस्ते होम टिस्वाय मम्ता में आपका स्वागत है आज मैं चार चीजों को मिलाकर बनाने वाली हूं एक ऐसा पाउडर जिससे की आपका स्वास्त भी ठीक रहेगा पाचम भी ठीक रहेगा और बजन भी कम होगा इसके लिए हमने सबसे पहरे डाइचो ग्राम मैथी ली है ज इसको अलग बाड बाद की अजोएं ली सिक गई है इसके साथ ही हमने पचास ग्राम सौप ली है मौटी सौफ है मिलने काली जीरी, फोरी सी मुष्किल से मिलती है, यह आयोग्यदी की दवाईयों की दुकाने होती है, उन पर मिल जाती है, आसानी से, मैथी, सोप और अजोएम, तो किसी भी किराना की दुकाना या किसी भी स्थोर पर गलब होती है, तो अब हम इन चारोंग चीजों का एक निश्चित नाप होता है जिसके अनुसार ही हम इनको तयार करते हैं इसके लिए हमें मैथी 1500 ग्राम अजोयं 100 ग्राम और सोख 50 ग्राम और काली जीडी 50 ग्राम लेनी होती है लाए चारों चीज़ों को ने से ये निकाल लिया है। अब इससे और ठंडा ड़ना होने के समय लागे लाग्येंगा इन तरां चीरी नुकल 마음에 संद्री हो गया है। हम बेसे घंड़े लेते हैं और रोज सामको खाना के बाद इसका हम एक चम्मच इस्तेमाल करते हैं मतलब खाते हैं पानी के साथ में और इसको खाने के बाद आप फर्क स्वयम ही महसूस करेंगे थैंक यू ममता कुलदीप मिश्रा